नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका अपना दोस्त nandan और आप देख रहे हैं ac & dc by nandan। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको 1000 watt manual stabilizer की डेटा मैं आपको देने वाला हूं, जिसकी वर्किंग रेंज होगी 90 से लेकर और 300। तो अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो के साथ बने रहें, इस वीडियो को अंत तक देखें। मैं आशा करता हूं कि इस वीडियो के अंत तक आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों मैं आपको एक चीज बता दूं कि आप आकर डायरेक्टली हमसे इन चीजों को सीख सकते हैं। हमारा इंस्टीट्यूट darbhanga bihar के अंदर है। तो अगर आपको इंस्टीट्यूट से जुड़ा हुआ कोई भी इंक्वायरी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आपको हमारे इंस्टीट्यूट की एड्रेस और मोबाइल नंबर मिल जाएगी। आप इंस्टीट्यूट से जुड़ा हुआ इंक्वायरी उस नंबर के ऊपर आप कर सकते हैं। बस आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप कोई टेक्निकल सपोर्ट के लिए प्लीज उस नंबर के ऊपर कॉल मत कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों जैसा कि देख सकते हैं 1000 वाट की हम auto cut stabilizer यानी कि manual stabilizer की डिजाइनिंग करके हम आपको आज दिखाएंगे। इसकी वर्किंग रेंज होगी 90 से लेके 300 और इसके लिए जो हमने कोर सेलेक्ट किया है वो 4 नंबर की कोर होगी और बॉबिन साइज 2.5 इंच होगी, यानी कि 2.5 इंच इसका स्ट्रैक होगा। ठीक है, तो नॉर्मली हम लोग जो स्टेबलाइजर बनाते हैं तो जैसे वर्किंग रेंज हमारी 90 से 300 है, तो सबसे पहला जो 0 के बाद हम लूप निकालते हैं ये हमने auto cut बोर्ड के लिए रखा है, तो इसे आप अभी माइनस करके चलें। मैं आपको समझा देता हूं, बाद में मैं इन चीज़ों को बताऊंगा। जैसा कि इसके बाद 0 के बाद हमें 8 लूप चाहिए होती है रोटरी के लिए, तो 1 2 3 4 5 6 7 और 8, और ये हमारी auto cut बोर्ड के लिए है, तो इसे हम अभी छोड़ कर चलते हैं। ठीक है, तो इस 0 से लेके यहाँ तक हमें 90 वोल्ट की वाइंडिंग करनी होगी। ठीक है, और इसके बाद तो पहली हमारी वर्किंग रेंज है 90, इसलिए पहला लूप 90 और 300 जो हमारी लास्ट रेंज है 300, तो 300 में से हम 90 को माइनस करेंगे। ठीक है, कुछ इस हिसाब से ही इसका कैलकुलेशन होता है। तो सबसे पहले 300 वोल्ट जो हमारी एंड में है, तो इस 300 वोल्ट को हमने लिखा है, इसमें हम माइनस कर देंगे इस 90 को। ठीक है, यहाँ पे आ गई 210। ठीक है, तो 210 वोल्ट यहाँ तक हमारी 90 वोल्ट कंप्लीट हो चुकी है। अब बची हमारी 210 वोल्ट की वाइंडिंग हमें इसके अंदर और करनी है। तो यहाँ से यहाँ तक हमारी टोटल 7 लूप बचती है। ये 8वां लूप है जो कि हमारी यहाँ पे निकल चुकी है। तो 210 में हम भागा देंगे 7 से, क्योंकि 7 लूप हमारी अभी और आनी है, 210 वोल्ट हमारे पास है। तो जो इसका रिजल्ट हमें मिला वो मिला 30। तो इसके बाद जितनी भी लूप है वो 30-30 वोल्ट की होगी। ठीक है, ये सारी की सारी 30-30 वोल्ट की होनी है। ठीक है, अब मैं आपको बताऊं कि auto cut बोर्ड को ऑपरेट करने के लिए हमें 12 वोल्ट की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पे हम 12 वोल्ट की अगर टेपिंग्स बीच से बाहर निकालें तो यहाँ से यहाँ तक की वाइंडिंग हो जाएगी 102 वोल्ट की। तो इसलिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम 12 वोल्ट की एक लूप निकाल लेंगे और यहाँ पे 10 वोल्ट हम माइनस कर देंगे। इस 90 की जगह हम यहाँ पे 80 कर देंगे।
तो क्या हुई, यहाँ से यहाँ तक अप्रॉक्स 90 वोल्ट हो गई और इसके बाद 30-30 वोल्ट के ऊपर हम सारी की सारी लूप निकाल लेंगे तो यहाँ पे हमारी 300 वोल्ट पूरी हो जाएगी। ठीक है, ये मैं आपको ऐसे बताऊं, सबसे पहला ये हो गया ज़ीरो, फिर यहाँ पे हो गया 12 वोल्ट, यहाँ पे हो गया 102 वोल्ट, फिर यहाँ पे 132 वोल्ट, ठीक है, यहाँ पे हो जाएगा एक सौ बासठ वोल्ट। इस हिसाब से बढ़ते बढ़ते यहाँ पे 302 वोल्ट के आसपास हमारी हो जाती है। तो इसी हिसाब से इस ट्रांसफार्मर की जो है हम टेपिंग्स को निकालते हैं, कितने कितने वोल्ट की हमें टेपिंग्स निकालनी है। अब बची बात कि इन वोल्टेज रेंज के हिसाब से इस ट्रांसफार्मर के अंदर हम कितनी टर्न्स डालेंगे। तो इसके अंदर हम चार नंबर कोर यूज़ करेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये हमारा चार नंबर का कोर, इसकी बीच वाली पट्टी की चौड़ाई है डेढ़ इंच, 1.5 इंच। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लिखेंगे 1.5 इंच, इससे हम गुना करेंगे जो हम ढाई इंच स्ट्रैक रखने वाले हैं ट्रांसफार्मर की इसके साथ। स्ट्रैक मैं आपको दिखाऊं, यह है ट्रांसफार्मर और यह होता है इसका स्ट्रैक, क्वांटिटी ऑफ कोर, आप कितनी कोर रखना चाहते हैं। तो यहाँ पे हम ढाई इंच कोर रखना चाहते हैं। तो इसके बाद इस 1.5 को गुना करेंगे इस 2.5 के साथ, क्योंकि हम स्ट्रैक इसके अंदर रखने वाले हैं 2.5। ठीक है, तो इन दोनों को हम आपस में गुना करेंगे। मैं आपको गुना करके भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे हम 1.5 को हम गुना करेंगे 2.5 के साथ, तो हमें यहाँ पे रिजल्ट मिला 3.75, 3.75। जैसा कि आप सबको मैंने बताया है कि सी सिक्स कोर, 92 कोर या स्टैंडर्ड कोर के साथ हम जो फार्मूला काम में लेते हैं वो लेते हैं 7.5 का। अगर आपकी कोर पुरानी है, उस ट्रांसफार्मर के अंदर कई बार कॉइल जल चुकी है, फिर कोर की क्वालिटी अच्छी नहीं है, तो सारी की सारी कैलकुलेशन सेम होगी। 7.5 की जगह आप 8 लिखकर बाकी कैलकुलेशन करेंगे। तो इस 7.5 में हम भागा देंगे इस 3.75 के साथ, 3.75 के साथ। तो इन दोनों को अगर हम इससे भागा देंगे तो हमारी निकल आएगी टीपीवी। 7.5 में हम भागा देंगे 3.75 के साथ, 3.75 के साथ, तो हमें यहाँ पे रिजल्ट मिल रहा है 2। तो इसकी टीपी भी हो गई 2, यानी कि टर्न्स पर वोल्ट हो गई 2, यानी कि एक वोल्ट को ड्रॉप करने के लिए स्कोर के अंदर 2 टर्न देना होगा और एक वोल्ट वापस लेने के लिए भी 2 टर्न देना होगा। तो इस 12 के लिए 24 टर्न देना होगा। जैसा कि मैं आपको दिखाऊं, 12 को अगर हम गुना करेंगे 2 से तो 24 टर्न हमें इस 12 वोल्ट के लिए निकालना होगा। फिर 80 के लिए 160 टर्न, 80 वोल्ट को अगर हम गुना करते हैं 2 से तो 160, 160 टर्न्स हमें इसके लिए देनी होगी और प्रत्येक 30-30 वोल्ट के ऊपर हम जो सात लूप निकालेंगे तो इसके लिए हमें देनी होगी यहाँ पे 60-60 टर्न, ओनली 60, फिर से 60। तो इस हिसाब से जिस तरीके से 30-30 वोल्ट के लिए हमें 60-60 टर्न्स इन सारे लूप्स के लिए बाहर निकालना होगा। तो इस तरीके से अगर आप मैनुअल स्टेबलाइजर बनाते हैं 1000 वाट की तो ये काफ़ी अच्छी तरीके से आपकी काम करेगी। बची बात कि इसके अंदर वायर गेज कौन सा इस्तेमाल करें, तो इसके लिए आप वायर गेज इस्तेमाल कर सकते हैं 19 नंबर, ये आपके लिए काफ़ी बेहतर होगा। 19 नंबर वायर के साथ अगर आप इस ट्रांसफार्मर की वाइंडिंग करते हैं तो 1000 वाट की लोड आप इसके ऊपर बड़े ही आराम से डालकर इस्तेमाल में ले सकते हैं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि हमारी बनाई वीडियो आपको पसंद आई और इस वीडियो से आपको कुछ नया सीखने को मिला। दोस्तों हमारी वीडियो अगर आपको आती है पसंद तो प्लीज़ लाइक करें और आपका कोई भी सवाल या सुझाव है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और आप हमसे डायरेक्ट आकर हमारे इंस्टीट्यूट में हमसे ट्रेनिंग भी ले सकते हैं। हमारा इंस्टीट्यूट दरभंगा बिहार के अंदर है। अगर आपको हमारे इंस्टीट्यूट से जुड़ा हुआ कोई भी इंक्वायरी करना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर हमारे इंस्टीट्यूट की एड्रेस और फ़ोन नंबर मिल जाएगी, आप वहां से कॉल करके डायरेक्टली हमसे बात कर सकते हैं। तो दोस्तों फिलहाल की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना अपनों का खूब ख्याल रखिए। Bye bye.